नमस्कार, मैं हूं आनंद, Playroid देख रहे हैं आप। हमारे देश में सत्तर अस्सी साल के पॉलिटिशियंस रिटायर नहीं होते, लेकिन KL Rahul रिटायर हो गए।
अरे यार क्या बात कर रहे हो यार भाई साहब।
जी हाँ, मैं मजाक नहीं कर रहा, लेकिन ये स्क्रीनशॉट देखिए। फिलहाल एक सरसरी निगाह मार लीजिए, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्या हुआ। लेकिन जैसे ही इंटरनेट पर ये स्क्रीनशॉट वायरल हुआ, कुछ लोगों में खुशी की लहर छा गई, जिनको लगता है कि KL Rahul का Team India में उतना ही काम है जितना लाल मिर्च का गुलाब जामुन में। लेकिन खुशी सिर्फ पंद्रह मिनट की थी, क्योंकि कहने वालों के अनुसार KL Rahul ने अपनी retirement वाली पोस्ट उस पंद्रह मिनट में डिलीट कर दी। लेकिन सवाल ये कि बत्तीस साल की KL Rahul को retirement लेने की जरूरत क्यों पड़ी, उन्होंने इस बारे में सोचा भी क्यों, और अगर नहीं सोचा तो ये retirement वाली खबर वायरल कहां से हुई? आज की वीडियो में आपको पूरी सच्चाई बताएंगे। बस आप चैनल जरूर सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक भी करना, ठीक है। तो दोस्तों, ऐसी बात है कि कल रात दस बजे के करीब मैंने ये स्क्रीनशॉट देखा। ये स्क्रीनशॉट KL Rahul के इंस्टा स्टोरी से लिया गया था, जहां पर लिखा गया था कि बहुत सोच विचार के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि मुझे इंटरनेशनल cricket से retirement ले लेनी चाहिए। ये फैसला लेना आसान नहीं था, क्योंकि cricket का खेल मेरे लाइफ का सबसे बड़ा हिस्सा रहा है और मैंने इसको कई साल दिए हैं। मुझे पूरे करियर में दोस्तों, फैमिली, टीममेट्स और फैंस ने जो भी सपोर्ट किया, मैं उसका शुक्रिया अदा करता हूं। जो एक्सपीरियंस मुझे प्राप्त हुआ उसके लिए मैं हमेशा शुक्रगुजार रहूंगा और देश के लिए इतने सारे टैलेंटेड टीममेट्स के साथ खेलना मेरे लिए गौरव की बात रही। जीवन में अगले पड़ाव के लिए एक्साइटेड हूं और जो लोग मेरे सफर में मेरे साथ जुड़े रहे उन लोगों का शुक्रिया। कसम से बता रहा हूं दोस्तों, जैसे ही ये पोस्ट मैंने पढ़ी, मेरे तो पैरों तले जमीन खिसक गई। मैंने कहा यार, अगस्त महीना इंडियन cricket के लिए सही नहीं होता। धोनी, रैना भी इसी महीने गए थे और अब राहुल भी। लेकिन मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर राहुल ने अचानक से retirement क्यों ले ली। अभी अभी तो वो इंडियन टीम में वापस आए थे। मैंने तुरंत जाकर इंस्टा चेक किया, वहां पर ऐसा कोई पोस्ट नहीं था। फिर मैंने सोशल मीडिया देखना शुरू किया, जहां पर कई इंडियन cricket फैंस खुश हो रहे थे कि चलो भैया छुट्टी मिली। लेकिन साथ ही यही खबर चल रही थी कि राहुल ने अपनी इंस्टा स्टोरी डिलीट कर दी है। क्या इसका मतलब यही था कि राहुल ने अपना retirement वापस ले ली? इसको पता करने का एक ही तरीका था कि राहुल के बाकी सोशल मीडिया हैंडल पर जाकर देखा जाए, क्योंकि जनरली अगर कोई खिलाड़ी retirement अनाउंस करता है तो वो सारे सोशल मीडिया पर पोस्ट करता है, सिवाय धोनी के, जिन्होंने सिर्फ इंस्टा पर अपनी retirement पोस्ट करी थी। बाकी सब ट्विटर वगैरह पर जरूर पोस्ट करते हैं। उनके इतने लिखने के बाद लोगों ने अंदाजा लगाना शुरू कर दिया कि आखिर KL Rahul क्या अनाउंस करेंगे, क्योंकि शादी तो उनकी हो गई। कई लोगों ने कहा कि KL Rahul ये अनाउंस कर देंगे कि वो लखनऊ की टीम छोड़ रहे हैं, तो कुछ ने कहा कि गंभीर के आने के बाद कुछ बड़ा कांड होना था, लगता है वही हो गया, अटकलों का बाजार गर्म होना था। इसी का फायदा उठाते हुए कुछ खुराफाती लोगों ने इंटरनेट की शक्तियों का गलत इस्तेमाल करते हुए एक नकली स्क्रीनशॉट बनाया और मार्केट में फैला दिया। राहुल के पहले वाले स्क्रीनशॉट जिसमें उन्होंने अनाउंसमेंट का जिक्र किया था, उसके साथ ये स्क्रीनशॉट आग की तरह फैलने लगा। कुछ इंडियन cricket फैंस को पंद्रह मिनट की खुशी मिल गई कि चलो KL Rahul से हमको छुट्टी मिल गई, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसका पता लगाने का सबसे आसान तरीका यही है कि जो स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है उसमें स्टोरी चौदह मिनट पहले की बताई जा रही है। अगर ये स्टोरी पोस्ट हुई होती तो लोगों ने अलग अलग टाइम पर स्क्रीनशॉट लिया होता। आखिर सारे स्क्रीनशॉट में चौदह मिनट अगो कैसे दिख रहा है बताइए? साफ है कि फोटोशॉप का इस्तेमाल हुआ है। एक ही फेक स्क्रीनशॉट बना और वो वायरल हुआ। KL Rahul की अनाउंसमेंट कोई ब्रांड प्रमोशन हो सकती है, क्योंकि सोशल मीडिया के दौर में लोग क्रिप्टिक तरीके से पोस्ट करते हैं। राहुल भी यही करना चाह रहे थे, लेकिन एक तरीके से फेक न्यूज का शिकार हो गए। तो जो वो KL Rahul के हेटर्स है वो ज्यादा खुश ना हो, जो उनके फैंस हैं वो लोग चैन की सांस लीजिए। राहुल अभी खेलेंगे, कई साल तक खेलेंगे और वनडे में उनकी जगह पक्की है। बाकी इस तरह की फेक न्यूज फैलाने वालों को और कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स खुला है, बिंदास ऐसे लोगों के लिए कमेंट लिख डालना और उनके लिए तो पहला कमेंट मैं ही लिखूंगा। क्या लिखूंगा कि फेक न्यूज फैलाने वालों चढ़ गए अगर पुलिस के हत्थे तो पूछेंगे नहीं पहली है या दूजी है। इतना पहले जाओगे कि घर वाले भी पूछेंगे क्यों बेटा सूजी है। शायरी को दस में से कितना नंबर दोगे वो भी कमेंट कर जरूर बताना। वीडियो को शेयर करना ताकि जिन लोगों तक फेक न्यूज फैली है उन लोगों को क्लियर हो जाए कि राहुल ने retirement नहीं ली है। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। कल मिलते हैं आपसे फिर एक नई कड़क वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद।